बुख्यमंत्रीगान, भारत सरकार के सभी मेरे साथी, आप सभी ने वर्तवान परिस्तिती की जो गंभीरता है, उसका आकलन करते हुए, कई महत्वपण बिंदू आज सामने रखे हैं, और कई जरूरी सुझाव भी दिये हैं, और बहुत स्वाभाविक था, कि जहां पर मुर्त्युदर जादा है, जहां पर कोरोना का स्प्रेड तेज हो रहा है, उन राज्योक्षगात विशेशुप से चर्चा की गई हैं। लेकिन बागी राज्यों के पास भी काफी अच्छे सुझाव हो सकते हैं, तो मैं आगर करूँगा कि ऐसे कोई पॉजिटिव सुझाव जो जरूरी हैं, आपको लगता है, वो मेरे तक पहुंचाईए, ताकि कोई कोई राणदिती बनाने में वो उपकारक होंगे। अभी यहां जो भारत सरकार की तरब से स्वास्ता सचीव की तरब से प्रेजेंटेशन रखा गया, उससे भी स्पर्ष्ट है कि एक बार फिर चुनवती पुन स्थिती बन रही है। कुछ राज्यों में स्थिती ज्यादा चिन्ता जनक हैं, ऐसे में गवर्नन्स सिस्टिम में सुधार यह बहुत आवश्चक है, यह मैं समझ सकता हूँ कि साल भर कि इस लड़ाय के कारण लवस्ता में भी ठकान आ सकती हैं, डीलापन भी आ सकता है, लेकिन यह दो-तिन सप्त और अगर हम टाइट करें, और अगर गवर्नर्स को बराब मजबूत करें, इस पर हमने बल देना चाहिए, सात्यों आज की समिक्षा में कुछ बाते हमारे सामने स्पस्ट हैं, और उन पर हमें विशेज ध्यान देने की जरूरत है, पहला, देश फर्स्ट वेव के समय की पि क्रॉस कर चुका है, और इस बार के ग्रोथ रेट में पहले से भी ज्यादा तेज है, दूसरा, महराष्टर, चर्टिसगर, पंजाब, मत्बदेश, गुजरात, समेथ, कई राज्ये, फर्स्ट वेव की पिक को भी क्रॉस कर चुके हैं, कुछ और राज्य भी इस और तेजी से बढ़ रहे हैं, मैं समझता हूँ कि हम सब के लिए इस चिंता का विशे हैं, सीरियस तंसन हैं, और तीसरा, इस बार लोग पहले की अपिक्षा बहुत अधिक कैज्यूल हो गए हैं, अधिक तर राज्यों में प्रशासन भी सुस्त नजर आ रहा हैं, ऐसे में करोना के केसिस की अचानक बढ़ोतरी ने मुश्किले ज्यादा पैदा की हैं, करोना के प्रसार को रोकने के लिए फिर से यूद्धत स्थर पर काम करना आवश्यों है, साथ वे इन तमाम चुनावतों के बावजों हैं, हमारे पास पहले की अपेक्षा बहतर अनुभो है, पहले की अपेक्षा अच्छे संसाधन है, और अब एक वैक्सीन भी हमारे पास है, जन जागीदारी के साथ साथ हमारे परिश्रमी डॉक्टर्स और हेल्थ वर्टर्स हेल्थ केर स्ट्राइब में स्थीति को समानने में बहुत मदद दी और आज भी करने हैं, आप सभी में अपने पहले के अनुभाओं का प्रभावी डंग से उप्योंग अपेक्षीत है, अब आप कल्पना कीजिए, कि गत और जिन दिनों में हमारे हाल क्या थे, हमारे पास टेस्टिंग लेप नहीं थे, इवन मास्ट कहां से मिलेगा हिर्विक चिंता का मिश्रत है, पिपी केट नहीं था, और उस समय हमारे लिए बच्चने का एक मात्र साधन बचा था लॉकडाउन, ताकि हम व्यवस्ताओं के एक दम से जितना तेजी से बढ़ा सके, और वो हमारी स्ट्रेजी काम आई, हम व्यवस्ताओं को बना सके, समसाधन खड़े कर पाएं, हमारी अपनी capability बढ़ाई, दुनिया से जहां से प्राप्त कर सकते कर पाएं, और लोकडाउन के समय के हमने उ हमाशी के है, हमारा बर्ग माइच्रो कंटेनमेंट जोन परवना चाहिए, छोटे-छोटे कंटेनमेंट जोन पर सब सबसे ज़याँ गरख़े, जहां पर रात्री कर्फ्यू का प्रयोग हो रहा है वहां मेरा अग्रह है कि उसके लिए शब्द प्रव हमेशा करे कोरोना कर्फ्यू ताकि कोरोना के प्रती एक सज़क्ता बनी रहे कुछ लोग यह intellectual debate करते हैं कि क्या करोना रात को याता है हकीकत में दुनिया ने भी रात्री कर्फ्यू के प्रयोग को स्विकार किया है क्योंकि हर व्यक्ति को कर्फ्यू समय होता है तो याद आता है कि हां मैं करोना काल में जी रहा और बाकी जीवन व्यवस्ताओं को कम से कम हां अच्छा होगा कि हम करोना कर्फ्यू रात को 9 बजे शुरू करें या रात को 10 बजे शुरू करें और सुबह 5-6 बजे तक चलाएं ताकि बाकी व्यवस्ताओं को प्रभाव ज्यादा न हो और इसलिए उसको को कोरोना कर प्यों के नाम से ही चुकी है माइक्रो कंटेन्मेंट जोन उसी पर बल दीजिए आपको अच्छे परणाम मिलेंगे हाँ उसमें जड़ा सरकार को थोड़ी मेहनत ज्यादा पड़ती है गवननस को टाइट रखना पड़ता है हर चीज को माइनूटली अफज़र करना पड़ता है लेकिन यह मेहनत रंग लाएगी तो मुझे में विश्वास कीजिए दूसरी बात है हमने पिछली बार कोवीड का आंकड़ा दस लाख एक्टिव केसे से सवा लाग तक नीचे लाग के दिखा दिया था एक जिस रणदीती पर चलते हुए संबभ हुआ वो आज भी उतने ही सटिक है और मजा देखिए उस समय सफलता हम ही लोग ने पाई थी तब समसादन भी कम थे आज तो समसादन ज़्यादा है और अनुभव भी ज़्यादा है और इसलिए हम इस पीक को बहुत तेजी से नीचे ला सकते हैं पिक को उपर जाते रोग भी सकते हैं और अनुभव कहता है कि टेस्ट, ट्रेक, ट्रीट, कोवीड एप्रोप्रियेट बिहेवियर और कोवीड मेनेजमेंट इनी चीजों पर हमें बल देना है और आप देखिए अब एक विशय ऐसा आया है मैं आप सभी मुक्मेंत्रियों से आगरे करता हूँ कि आप अपने राज्य की मश्री के द्वारा थोड़ा अगर एनालिसिस करें, सर्वे करें और एक सवाल का जवाब हमें मिल सकता है क्या मैं इसको सवाल के रुप में कह रह पहले करोना के समय क्या होता था हलके फुल के सिंटेंस भी लोग धर जाते थे तो तुरंत एक्षन लेते थे दूसरा इन दिनों बहुत पेशन्ट असिंटेमिटी है और उसके कारण उनको लगता है तो ऐसे ही थोड़ा जुकाम हो गया ऐसा हो गया कभी कभी तो ओमी ने जनी रहा और उसके कारण वो परिवार में पहले की तरह ही जिन्दगी जीते हैं और परिणाम सुरूप पूरे अब परिवार लपेट जाता है और फिर इंटेंसिटी बढ़ती है तब हमारे ध्यान आता है जो आज परिवार के परिवार जो इसमें लपेट में आ रहे हैं उसका मूल कारण है शुरूवाद एस्म्टिमेटिक से होती है और केरलेस होती है उसका उपाय क्या है उसका उपाय है प्रो एक्टिव टेस्टिंग हम जितना ज्यादा टेस्टिंग करे तो ऐस्म्टिम जो पेसंट होगा वो भी ध्यान में आ जाएगा तो परिवार में होम कोरुन ट्राइल वगएरे धंग से कर लेगा वो परिवार के साथ जैसे नॉर्मल जीनकी जीता है वो नहीं जीएगा और इसलिए पूरा परिवार जो अज लपेट में आ जाता है उसको ब काना उसको तकलीब हो और फिर टेस्टिंग करने के लिए कि पोरर स्क्राइव फिर उसको पोजीटिव नेगेटिव मिल जायए और वह वह मैं समझता हूँ करम हमारे लिए थोड़ा बदलना पड़ेगा हम पास लिए वायरस को कंटेंड करने के लिए various एक एहं तरीका है कि कि हम हुमन होस्ट को कंटेन करें मैंने पहले भी कहा था यह कोरोना एक ऐसी चीज है कि जब तक आप उसको लेकर के नहीं आओगे गर में नहीं आता है और इसलिए हुमन सोर्स जो है हर एक को हमने जागूरत करना पड़ेगा उसने नियमों का पारण करना होगा यह बहुत आवशक है और निश्चित तोर पर इसमें टेस्टिंग और ट्रेकिंग की बहुत बड़ी भूमिका है हम टेस्टिंग को लाइट न लें टेस्टिंग को हमें हर राज में इतना बढ़ाना होगा कि पॉजिटिव रेट कैसे भी करके पांच परसंट के नीचे लाकेर के रख जाए और आपको याद होगा शुरू में जब करोना की खबरे आने लगी तो हमारे यहां कॉंप्टिशन होने लगी वो राज्य तो निकम्मा है वहां बहुत बढ़ गया फलाना राज्य बहुत अच्छा कर रहा है राज्यों की आलोचना करना बढ़ा फैशन हो गई थी तो पहली मिटिंग में मैंने आप सबसे कहा था कि संख्या बढ़ने से आप जराबी चिंता मत कीजिए उसके कारण आपको आपका परफॉर्मस बुरा है प्रेशर में मत रहिए आप टेस्टिंग पर बल दिए और वो बात मैं आज भी कह रहा हूं संख्या जादा है मेरे आप गलत करण रहा हैं क्या सोचने के जरूरत है अब टेस्टिंग जादा करते हैं उसके करण पॉजीटीव केस नजर आते हैं लेकिन बाहर निकलने का रास्ता वो ही है और जो आलोचना करने वाले हैं थोड़े दिन आलोगता सुननी पड़ेगी लेकिन रास्ता तो टेस्टिंग का ही है टेस्टिंग के करान आखड़ा बढ़ा आ जाता है आने दीजिए उसके करान कोई राज्य अच्छा है को राज्य बुरा है ऐसा मुल्यांकन का तरीका ठीक नहीं है और इसलिए मे टार्गेट 70% 70% RT-PCR टेस्ट करने का है कुछ जगह से मेरे पास खबर आई है मैंने वेरिफाइ नहीं किया है कि कुछ लोग जो RT-PCR टेस्ट कर रहे हैं उसमें जो सेंपल लेते हैं उसमें बहुत लेथारजिक है ऐसे ही मूँ के आगे ही सेंपल ले लेते हैं ऐसा है बहु पर उपर से ले लिया मुँ में सवड़ा सा डाल करके तो जो रिजर्ट आएगा तो नेगेटिव याने वाला है और इसलिए जब तक सुई को अंदर डाल करके सेंपल नहीं लेते हैं जिन राज्यों में ये हो रहा हैं इसको रोकने के लिए कोशिश कीजिए भले पोजिट होगा तो ट्रीटमेंट होगा लेकिन वह नहीं होगा तो घर में फ्यलाता रहेगा पूरे परिवार को पूरे मोलने को पूरे टेनामेंड को सब को लपेट लेगा हमने पिछली मीटिंग में भी इस पर चर्चा की थी कि R-T PCR टेस्ट बढाने की ज़रुप है और फिर मैं कह कि प्रॉपर सेंपलिंग और प्रॉपर होना चाहिए आपने देखा होगा कुछ लेब सबको पॉजिटिव दे रही है तो यह तो एच्छी चितर नहीं है तो कहीं कुछ कमी है और यह गवर्णनस के मार्दम से हमनों चेक करना होगा कुछ राज्यों को इसके लिए इन्फा स्ट्रॉपर बढ़ाने की जरुद होगी लेकिन इसे जितनी तेजी से करेंगे उतना ही मददकार होगा लेफ्ट में सिफ्ट बनाने की जरुद करनी है तो मैं समगता हूँ इसे भी किया जाना चाहिए साथ ही मैंने पहज़द पारण में करा कंटेन्मेंट जोन्स में टेस्टिंग पर हमें बहुत बल जिस कंटेन्मेंट जोन्स तै करें उसमें एक भी व्यक्तिक टेस्टिंग के बिना देहना नहीं चाहिए आप देखिए आपको परणाम फटाफट मिलना शुरू हो जाएगा साथियों जहां तक ट्रेकिंग का प्रश्ण है प्रसासनिक स्तर पर हर इंफेक्शन के हर कंटेक को ट्रेक करना टेश करना और कंटेन करना इनवे बहुत तेजी की ज़रुत है 72 अवर्स में कम से कम तीस कॉंटेक्ट ट्रेसिंग से हमारा टार्गेट कम नहीं होना चाहिए एक व्यक्तिका खबर आया तो उसके तीस समंधित लोगों जो भी मिले हैं उसको हमने करना ही पड़ेगा कंटेन्मेंट जोन की भी सिमाएं सपस्ट होनी चाहिए बेग नहीं होना चाहिए पूरे के मौले के मौले हिलाके के इसा मत करो अगर दो फ्लैट है एक इमारत में छे मंजिला है तो फिर उतनों कोई करो बगल का टावर है उसको बात में देखो अधर्वाइस क्या होगा कि हम सब के सब सरल मार यही है कि महनत कम पड़ती है यह कर दो उस दिशा में मत जाईए आप सब इस दिशा में सक्लिये हैं बस हमारी सतर्ता में कोई कम नहीं नहीं आनी चाहिए यही मेरा अग्रह रहेगा हमें यह सुनिश्चित करना है कि कोवीड फटिक के चलते जमीन तक जाते जाते प्रयासों मैं सुस्ती किसी भी प्रकार से नहीं आने देनी हैं कई राज्यों मैं कॉंटेक्ट ट्रेसिंग को पिरियोडिकली क्रॉस चेक करने के लिए भी टीम्स बना कर काम किया है इसके अच्छे नतीजे मिले हैं हम सब को यह भी अनुभव है कि जहां कंटेन्मेंट जोन में हेल्थ मिनिस्ट्री की एसोपीस का और मैं मानता हूं यह एसोपी बड़े अनुभव से तयार हुई है और समय समय पर उसको अप्डे मेरा ही सुझाव जरूर होगा कि इस और विश्रे ध्यान दिया जाए जातियों हमने चर्चाव के दोरान अभी मोटा लीड़ी रेट पर चिंता चताई है यह कम से कम रहे इन पर भी हमें बहुत जोर देना है और उसका मुल कारण यह है कि वो रूटील नाइब जीता है माम और पुरे परिवार में फैला देता है और फिर एक सिती विगडने के बाद अस्पताल तक आता है फिर टेस्टिंग होता है और तब चाहें चीज़ें हमारे हाथ से निकल जाती है हमारे पास हर थास्टल में देथ एนालिसिस की जानकरी होनी चाहिए किस स्टेज में बिमारी का पता चला कब एडमिशन हुआ मरीज को कौन कौन सी बिमारिया थी मुरुत्यू के पिछे अन्य क्या फैक्टर्स रहे ये डाटा जितना कॉम्प्रोयंसिव होगा हमें उतने ही जीवन बचाने में बहुत आसानी होगी साथियों मैं आपकी भी जानकारी में है कि एम्स दिल्ली हर मंगलवार और सुकरवार को इस विशह पर वेबिनार आयोजित करते हैं और देश भर के डॉक्टर्स उनसे जूरते हैं ये लगातार होते रहना चाहिए सभी राज्यों के अस्पताल इनसे जूरते रहें जो नेशनल क्लिकल मैनेजमेंट प्रोटोकॉल चल रहा है उनकी जानकारी सब को रहे ये भी ज़रूरी है और ये लगातार कॉम्मिनिकेशन की ववस्ता है जो मेडिकल फैकल्टी के लोग है उनको उनीकी भाषा में उनीकी लोग समझाए इसका प्रबंध है इसका लाब लेना चाहिए इसी तरह एंबिलेंसिस वेंटिलेटर और ऑक्सिजन अवेलेबिटी के भी लगातार समिक्षा आवश्यक है अभी तक जब पिछली बार हम पिक में थे आज भी देश में उतना ऑक्सिजन का उप्योग नहीं हो रहा है और इसलिए एक बार एनालिसिस कर ले हैं चीजों का रिपोर्ट को जड़ा वेरिफाइ कर ले हम साथियों एक दिन में हम 40 लाख वैक्सिनेशन के आंकरे को भी पार कर चुके हैं वैक्सिनेशन पर कई महत्वपण मिंदू इस चर्चा में हमारे सामने आया है देखे वैक्सिनेशन में भी आपके अधिकारियों को लगाए दुनिया भर के समरुद्द से समरुद्द देश जिसके पास सब सुविधाय उपलब्द है उन्होंने भी वैक्सिनेशन के लिए जो क्राइटरिया तई किये हैं भारत उनसे अलग नहीं है आप जरा स्थड़ी तो कीजिए आप पड़े लिखे लोग आपके पास है जरा देखे तो सही और नए वैक्सिन डेवलप्मेंट के लिए जितना भी कोशिश हो रही है मैक्सिमम वैक्सिनेशन और मैनिफेक्टिन केपिसिटी है उसके लिए भी काम हो रहा है और वैक्सिन के डेवलप्मेंट से लेकर स्टॉक और वेश्टेज जैसे जरूरी बिंदों पर भी चर्चा हुई है यह बात सही है आपको मालूम है कि भी इतनी वैक्षिन बन पाती है अब यह असा तो नहीं है कि इतने बड़े-बड़े फैक्टरिया कोई रातो रात लग जाती है जो हमारे पास अवैलेबल है उसके हमें प्रृटराइज करना पड़े जाया किसी एक राज में सारा माल रक करके हमें पढ़ना मिल जाए यह सोच ठीक नहीं है हमें पूरे देश को हाल करने उसको मैनेजमेंट करना पड़ेगा कोविड मैनेजमेंट का एक बहुत बड़ा पार्ट वैक्षिन बेस्टेज यह सात्यों व्यक्षिन को लेकर राज सरकारों की सला, सुझाव और सहमत इन्हें सही देश्टराफी रणदीती बनी है मेरा आप सभी से आगर होगा कि हाई फोकर्ड डिस्ट्रिक्शन जो है उनमें 45 साल के उपर शत्व प्रतिशद व्यक्षिन के लिए लगातार प्यास कीजिए एक बार एक तो हैचिऊ करके देखिए मैं एक सुझाव देता हूँ क्योंकि ये कभी-कभी बातारों बदलने के लिए चीज़े बहुत काम आती है 11 अप्रिल जोतिवा फुले जी की जन्मे जन्ती है और 14 अप्रिल बाबा साब आप मेलकर जी की जन्मे जन्ती है क्या हम 11 अप्रिल से 14 अप्रिल पूरे अपने राज में टीका उत्सव मना सकते हैं एक पुरा वातावन क्रेट कर सकते हैं टीका उत्सव का एक विशेस अभियान चलाकर हम ज़्वादा से ज़्वादा इलिजिबल लोगों को वैक्सिनेट करें, जीरो वेस्टेज करें हम इन चार दिन जो है तिकाउसों में जीरो वेस्टेज होगा. वो भी हमारी vaccination capacity को बढ़ा देगा हमारी वैक्सिनेशन केंदरों के संग्या बढ़ानी है तो उसको भी बढ़ाएं पहले एक बार देखें कि हम 11 से 14 एपरिल किस प्रकार से चीजों को मुबलाइज कर सकते हैं एक achievement का satisfaction मिलेगा बाताओं बदलने में बहुत काम आएगा और मैं बारत सरकार को भी मैंने कहा हुआ है कि जितनी मात्रा में हम vaccination पहुचा सकते हैं पहुचाने का प्रयास करें हमारा प्रयास यही होना चाहिए इस ट्रिकाउट से में हम जादा से जादा लोगों को अभी 45 साल के उपर के जो लोग हैं उनको वैक्सिन लगाने के लिए बदद करिए मेरी नवजवानों से विशेस अपील है आप हिल्दी हैं सामर्थवान है आप बहुत कुछ कर सकते हैं लेकिन अगर मेरा देश का नवजवान कोरोना के जो एसोपी हैं जो प्रोटोकॉल से डिस्टन्स मेंटेन करने वाली बात हैं मास पहनने वाली बात हैं अगर मेरा देश का नवजवान इसको लीड करेगा तो कोरोना की कोई ताकत नहीं है को मेरे नवजवान तक पहुँच जाए हम पहले इस प्रिकोशन को पर बलते हैं नवजवानों को वैक्षिन के लिए जितना हम मजबूर करना चाहते हैं उससे ज्यादा उसको प्रोटोकॉल के लिए प्रेडित करें अगर हमारा नवजवान इसको बिड़ा उठा लेगा खुद भी प्रोटोकॉल का प्लान करेगा और उस भी करवाएगा तो लोगों को वैक्षिन में मदद मिल रही है और बहुत अच्छा अनुभव सब लोग लिखते भी हैं कि मुझे बहुत अच्छा अनुभव रहा लेकिन इस डिजीटल व्यवस्ता से जूडने में जैसे भी परेशानी आ रही है जैसे गरीब परिवार हैं उनके लिए टेक्न में लगाएं ताकि लोगों को थोड़ी मदद मिले हमने इसकी चिंता करनी चाहिए शेहरों में एक बहुत बड़ा वर्ग है जो गरीब है बुजूर्ग है जुगी जो अपनी में रहता है उन तक ये बाते पहुचाएं उनको हम वैक्षिनेशन के लिए ले जाएं ये हमार वालेंटियर्स को, सिविल सोसाइटी को, हमारे नव जवानों को हमारी सरकारे मोबिलाइज करें और उन्हें प्राथिक्ता के आधार पर हम वैक्षिन लगवाना अगर हमारा प्रयास रहेगा तो हमें पुन्य का काम का संतोष मिलेगा और हमें उनकी चिंता जरूर करनी चा साथ साथ हमें ये भी ध्यान रखना है कि वैक्षिन लगवाने के बाद भी लापरवाई न बरते सबसे बड़ी संकट यह हो गया है कि भाई अब मैं मुझे कुछ हो गाई नहीं देवन से मैं कह रहा हूं दवाई भी और कड़ाई दी हमें लोगों को यह बार बार पताना ह होगा कि वैक्शिन लगने के बाद भी मास्ट सबगरे जो प्रोटोकॉल्स है उसका पालन और अनिवारी है इंडिविजन लेवल पर लोगों में मास्क और सावधानी को लेकर जो लापरवाई आई हैं उसके लिए फिर से जागरुकता जरूरी हैं जागरुकता के इस अभिय अपने साथ जोड़ना होगा और इसके लिए मेरा आग्रह है कि गवर्नर नाम की जो अपने हैं इंस्टिटूट है उसका भी भरपूरुप्योद किया जाए क्या गवर्नर साब के नेतरुत्व में मुख्यमंत्री जी के महारदर्शन में आल पार्टी मिटिंग राज्य तो सबसे पहले कर लें राज्य आल पार्टी मिटिंग करें और आल पार्टी मिटिंग करके एक एक्शनेबल पॉइंट तय करें फिर मेरा आग्रह है कि गवर्नर साब और मुख्यमंत्री मिल करके चितने भी इलेक्टेड लोग हैं उनका वर्चुल वेमिनार करें पहले अर्ब करें जितने लोग चुन करके आए हैं उनसे करें और उनके सामने सभी आपके एसेमली में जो जीत करके लोग आये हैं उसके जो फ्लोर लीडर हैं सब सम्मोधिन करें तो एक पॉजिटिव मेसेज अपने आप शुरू हो जाएगा कि इसमें राजनिती नहीं करनी हैं सबने म करें दूसरा गवनर्स आपके नेतरुत्व में क्योंकि मुक्यमित्री के पास बहुत काम रहते हैं लेकिन गवनर्स का आपके नेतरुत्व में एकाथ समीट बड़ा वेबिनार भी किया जाए और जो शहर हो वहाँ पर लोकल हो तो सबे धार्मिंग नेताओं को बुला करके समीट हो जाए और बाकी लोगों को वर्चूल जोड़ा जाए जो सिभील सूसाइटी के लोग हैं एकाथ समीट उनका कर लिया जाए जो सलिब्रिटिज हैं लेखं हैं कलाकार हैं खेलाडी हैं उनको एक बार कर लिया जाए मैं समझता हूं कि यह गवनर्र के मार्जम से इस कि लगातार भिन्द भिन्द समाजों के लोगों को जोडने का एक मुम्मेंट चलाए जाए और यही बात कि आप इन प्रोटोकॉल का फॉलो कीजिए टेस्टिंग पर भल दीजिए हमारा क्या हुआ है हम एकदम टेस्टिंग भूल करके वैक्षिन पर चले गए वैक्षिन जै हमें इस प्रकार्थ भाइबीत होने की जरूत नहीं है लोगों को भाइबीत होने नहीं जह गयराए अगर हम जिस तरेके से लड़ाई को लडे थेसी तरीके से लड़ाई को जीत सकते हैं और जैसा मैंने कहा है पूरे परिवार फैल लेपट में आ रहा है उसका मूल कारण जो मुझे नजर आता है फिर भी आप लोग इसको वेरिफाइ कीजिए मैं क्लेम नहीं कर आँ किसी चीज़ का मैं सिरफ अपना जहान आकर दिक्रता हूं कि ऐस्म्टेमेटिक कारणों से शुरू में परिवार में जाता है फिर अचानक परिवार में जो पहले से ब्शिर व्यास्ति अधिया कुछ करने वाला है वह एकदम से नए संकट में आ जाता है फिर पुरा परिवार संक्त बॉया जाता है और इसलिए मेरा आगर है प्रो एक्टिवली हमने टेस्टिंग पर बल देना होगा हमारे पास व्यवस्ता है हिंदुस्तान के हर जिले में लेब बन चुकी है एक लेब से शुरू किया था हमने आज हर जिले में लेब पहुंच गई है और हम इस चीज़ को बल ना दे तो कैसे होगा इसलिए मेरा आगर है जहां तक राजनीती करना ना करना का सवाल है मैं तो डेवन से देख रहा हूं भाती-भाती के बयानों को जेल रहा हूं लेकिन मैं कभी मुह खोलता नहीं हूं क्योंकि मैं मानता हूं कि हिंदुस्तान के लोगों की सेवा करना पवित्र हमारा ज दिया है हमने इसको निभाना है जो राजनीती करना चाहते हैं वो कड़ी रहे हैं उनके लिए मुझे कुछ कहना नहीं है लेकिन हम सभी मुख्यमंत्री अपने राज्य के सभी दलों को बुला करके सभी प्रकार के लोगों को साथ रख करके अपने राज्यमस्तिती को बदल निकले आगे आएंगे, मुझे पक्का विश्वास हैं, इस संकट को भी हम देखते ही देखते पार करके निकल जाएंगे, फिर एक बार मेरा यही मंत्र है, दवाई भी और कड़ाई भी, यह इस विशे में कोई कॉम्प्रमाइज मत कीजी जी, मैंने पिछली बार भी कहा था, कि आपको जुकाम की दबा ले ली और बार बारीश आ रहें आपके मैं छाते का उक्योग नहीं करूंगा, यह नहीं चल सकता है, आपको अगर जुकाम हुआ है, दबाई ली है, ठीक हुए हैं, तो भी अगर बारीश आ रहे हैं, तो आपको छाता रखना ही पड़ेगा, रे लेंगे, मेरा पक्का विश्वास है, और मेरा आप पर भरोसा है, आप अगर इनिशेटर लेंगे, चिंता करेंगे, और फोकस टेस्टिंग पर कीजिए, वैक्सिनेशन की व्यवस्ता एक लंबे कालखन के लिए है, जो निरंतर चलानी होगी, वो चलाते रहेंगे, आज बल हम इस परदये हैं, और जो एक टीका उच्छव, एक ब्रेक्थू करने के लिए ताय किया है, उस टीका उच्छव उपर हम एक नई सफलता प्राप्त करें, एक नया विश्वास परदा करने के लिए एक छोटा सा अवसर काम आ सकता है, मैं फिर एक बार आपके सुझावों क ये प्रतृक्षा करूंगा, बहुत बहुत धन्यवाद!